नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे Indian Railway के Third AC के Seat Coach Layout के बारे में। ये कंपार्टमेंट है Third AC का, इसके अंदर छः सीटें होती हैं, नीचे की तरफ दो, मिडल में दो, अपर में दो और सामने की तरफ दो सीटें, जैसे कि आप देख सकते हैं वीडियो के अंदर। और अगर आपकी सीट आरएसी में है तो आपको साइड लोअर बर्थ मिलती है। दोस्तों, जो कंपार्टमेंट नीचे की तरफ सीट्स होती है उनको लोअर बर्थ कहते हैं, मिडल में जो सीट्स होती है उनको मिडल बर्थ, और जो टॉप में सीट्स होती हैं उनको अपर बर्थ कहते हैं। और ये सारी स्लीपर सीट्स होती हैं आपकी, आप आराम से सो के जा सकते हैं इन पे। ओवरऑल एक Third AC Coach के अंदर 64 सीट्स होती हैं, मीन 64 आपकी स्लीपर सीट्स होती हैं जहाँ पर आराम से आप सो के जा सकते हैं। और कभी आरएसी आती है तो आपको आरएसी के अंदर साइड लोअर बर्थ मिलती है। दोस्तों, अब बात करते हैं कोच की फैसिलिटीज़ की। कोच के अंदर आपको चार्जिंग पॉइंट मिल जाता है जहां पर आप आराम से अपना लैपटॉप, मोबाइल वगैरह चार्ज कर सकते हैं। और हर एक बर्थ के साथ उसका सीट नंबर भी लिखा होता है, जिससे आपको पता लग जाएगा कौन सी सीट है। ये जो आप सामने देख रहे हैं ये आपका सामान रखने की जगह है। Third AC Coach के अंदर लाइटिंग वगैरह प्रॉपर वे में होती है और साथ में हर एक सीट के आगे आपका सीट नंबर लिखा होता है, जैसे आप वीडियो के अंदर देख रहे हो। सामने एक बड़ा सा एलईडी भी लगा हुआ है जहां पर सारी इन्फॉर्मेशन आपकी आती रहती है। विंडोज़ पे कर्टन्स वगैरह भी लगे होते हैं। दोपहर के समय आप कर्टन बंद कर सकते हैं, जिससे अंदर धूप नहीं आएगी। Third AC आपकी फुली एयर कंडीशन कोच होती है, इसलिए Indian Railways आपको कंबल, तकिया, चद्दर प्रोवाइड करता है हर एक सीट के साथ। Third AC Coach के अंदर टॉयलेट्स काफ़ी क्लीन होते हैं। और खाने की बात करें तो आपको यहाँ पर ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं ई केटरिंग वेबसाइट के द्वारा और आपकी सीट पे खाना डिलीवर कर दिया जाता है। दोस्तों, ये थी संपूर्ण जानकारी third AC seat coach layout के बारे में और Seeting Arrangement के बारे में। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।